हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए हम लोग गिट के कोर्स को आगे बढ़ाते हैं। और उससे पहले अगर आपने गिट के प्लेलिस्ट को एक्सेस नहीं किया है तो आप यार इस वाली प्लेलिस्ट को एक्सेस करो। और इस पर अभी तक हमने ट्वेंटी टू वीडियोज़ को अपलोड कर दिया था। ओके, तो अगर आपको गिट बहुत अच्छी तरह से सीखना है तो आप इन सारे वीडियोज़ को देखो। ओके, और आप गिट बहुत अच्छी तरह से सीख जाओगे। अपने पिछले वीडियो में हमने बात किया था रीसेट कमांड के बारे में और इसमें हमने बहुत कुछ सीखा था। इनफैक्ट ये थर्टी फोर मिनट का वीडियो था जिसमें हमने रीसेट कमांड के बारे में सब कुछ आपको बता दिया था। ओके, तो रीसेट हम क्यों कब यूज करते हैं ये सारी चीज़ें हम लोगों को पता है। आज हम लोग सीखने वाले हैं revert कमांड के बारे में। तो जो रीसेट कमांड होता है वो यूज करना डेंजरस होता है क्योंकि वो आपके कमिट के हिस्ट्री को ही पूरा पूरा हटा देता है। तो जब आप रीसेट कमांड का यूज करके कुछ कुछ commits को हटा देते हो, उनके चेंज को डिस्कार्ड कर देते हो, तो वो चेंज आप दोबारा से नहीं मिल सकता आपको, क्योंकि आपके पास जब वो कमिट ही नहीं रहेगा तो आप उस कमिट को दोबारा से ऑब्टेन नहीं कर सकते। ओके, तो इसीलिए जो रीसेट कमांड होता है वो जनरली लोग यूज नहीं करते। उसके बदले में हम लोग क्या यूज कर सकते हैं, revert कमांड का, और revert यूज करना ज़्यादा सेफ होता है। ओके, तो सबसे पहले मैं यहाँ पर क्या कर लेता हूँ, मैं अपने गिट बैश को ओपन कर लेता हूँ। और अगेन ये ये वाला भी वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो सकता है क्योंकि ये इतना इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और सारी चीज़ों को अगर कवर करना है तो थोड़ा टाइम तो इसमें लग ही जाएगा। ओके, तो सबसे पहले यार मैं यहाँ पर कुछ अपने commits बना लेता हूँ। और मैं क्या करता हूँ, सिंपली मैं यहाँ पर अभी के लिए मैं सिर्फ फाइल बना रहा हूँ। तो हमने बनाया file one dot T X T और इस फाइल में मैं कुछ कंटेंट नहीं रख रहा हूँ। ओके, और इस फाइल को मैं स्टेज कर दे रहा हूँ। स्टेज करने के बाद मैं इसको कमिट कर दे रहा हूँ, गिट कमिट है, और यहाँ पर मैं सी वन दे दे रहा हूँ कमिट। ओके, और फिर मैं क्या करता हूँ, मुझे मुझे कुछ commits बनाने पड़ेंगे तो मैं दूसरी फाइल बना ले रहा हूँ और इसको भी मैं स्टेज कर दे रहा हूँ। स्टेज करने के बाद मैं इसको भी कमिट कर देता हूँ। इसी तरह से मैं कुछ और यहाँ पर फाइल्स बना ले रहा हूँ। मैं फाइल थ्री बना लेता हूँ और उसको मैं क्या करूँगा, स्टेज कर दूंगा। स्टेज के बाद मैं उसको कमिट कर दूंगा। तो यहाँ पर C one, C two, C three इस तरह से हम कमिट मैसेज दे रहे हैं। फाइल हमने फोर बना लिया है। अब हमें यहाँ पर कुछ commits की ज़रूरत पड़ेगी अगर हमें revert को समझना है तो। तो हमने यहाँ पर सी वन अभी तक हमने चार commits बना लिए, एक फाइल मैं और बना लेता हूँ, लेट्स से फाइव। ओके, और इसको भी मैं स्टेज कर देता हूँ। स्टेज करने के बाद मैं इसको भी यहाँ से फाइव कमिट कर देता हूँ। और सिंपली मैं यहाँ पर जल्दी से एक फाइल और बना ले रहा हूँ सिक्स, और इसको भी मैं स्टेज कर दे रहा हूँ। और स्टेज के बाद मैं सिंपली इसको यहाँ से सी सिक्स में कमिट कर दूंगा। तो अगर मैं अभी गिट स्टेटस कमांड चलाऊँ तो कुछ नहीं, हमारा सब कुछ परफेक्ट है। और अगर मैं git log hyphen hyphen one line command चलाऊँ तो हमारे पास अभी तक टोटल सिक्स कमिट हैं, है ना। तो कमिट वन में एक फाइल थी और एक फाइल ऐड करने के बाद हमने दूसरा कमिट कर दिया, फिर दूसरी फाइल फाइल थ्री ऐड करने के बाद हमने सी थ्री कमिट किया, फाइल फोर के बाद फाइल फोर के लिए हमने C four, C five, C six, इस तरह से हमने सारे commits कर दिए हैं। और मैं यहाँ पर एक बार एक बार क्या कर लेता हूँ, मैं अपने रिमोट को सेट कर लेता हूँ, गिट रिमोट ऐड ओरिजिन कर लेता हूँ।
और उसके लिए हमने क्या किया है, यहाँ पर देखिए एक हमने टेस्ट रिपो 16 नाम से रिपोजिटरी बनाई है और यहाँ पर अभी कुछ नहीं है, तो सिंपली मैं इसका यूआरएल यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, उसके यूआरएल को मैं शिफ्ट इंसर्ट करके इंसर्ट कर देता हूँ और मैं यहाँ पर अपने चेंज को ओरिजिन में पुश कर देता हूँ। Git push minus U origin master branch को मैं सिंपली पुश कर देता हूँ। तो जो भी ये हमारे सब के सब commits हैं, तो ये हमारे सारे commits कहाँ पर आ जाएंगे, हमारे यहाँ रिपोर्ट रिपोजिटरी में आ जाएंगे। मैं इसको रिफ्रेश कर देता हूँ और आप देखिए कि यहाँ पर सारे commits आ गए हैं। अब मान लीजिए बाई चांस आपको पता चलता है कि जो आपके पास ये commits हैं, आपने इन सारे commits का जो चेंज था उसको कहाँ पर रख दिया, रिमोट में रख दिया है। अब मान लीजिए आपको, आपको पता चलता है सडनली कुछ भी किसी भी मीडियम से पता चलता है कि यार नहीं, जो हमारा जो ये सी फाइव वाला कमिट था, ये वाला कमिट हमें अपनी यहाँ पर रिमोट पे नहीं चाहिए, ये वाला कमिट अननेसेसरी था, तो मैं इसको हटाना चाहता हूँ। तो आप मान लीजिए फाइव वाले कमिट को हटाना चाहते हो, सी फाइव जो यहाँ पर है, तो आप इसको किस तरह से हटाओगे। और ध्यान ये रखना है कि आपको सिर्फ और सिर्फ इस कमिट का जो चेंज है उसे हटाना है। तो आप क्या करोगे, अगर आपको इस वाले कमिट का अगर चेंज हटाना है तो आपने रीसेट कमांड के बारे में सीखा था, आप अपने हेड को यहाँ पर ला सकते हो, लेकिन अगर आपने अपने हेड को यहाँ पर ला दिया तो आप इन दोनों commits को खो दोगे, है ना। आप जो नहीं चाहते, आप चाहते हो कि जो ये सी फाइव वाला कमिट है इसका जो चेंज है, जो फाइल फाइव है वो फाइल हमें अपने रिमोट पर नहीं चाहिए, उसका चेंज मुझे डिस्कार्ड करना है। तो आप क्या करोगे, revert command का यूज करोगे। तो क्या लिखोगे, git revert. आपने लिखा git revert और जिस भी कमिट को आपका चेंज revert करना है उसको आप उसकी शा वैल्यू यहाँ पर दे दीजिए। तो हमने इसको यहाँ से सिंपली कॉपी करके पेस्ट कर दिया और मैं इंटर कर देता हूँ। तो ये क्या करेगा, revert command क्या करता है कि जैसे आपने इसको revert किया तो इसका चेंज हटा देगा आपकी यहाँ से वर्किंग डायरेक्टरी से और बाकी सब कुछ को मिला करके एक नया कमिट बना देगा। रीसेट के केस में आपने देखा था कि जब भी हम ये वाला हैश वैल्यू यहाँ पर दे करके इंटर करते थे तो ये दोनों कमिट हट जाते थे। revert के केस में कमिट की हिस्ट्री कभी भी डिलीट नहीं होगी। हमने क्या बोला, revert के केस में कभी भी कमिट की हिस्ट्री डिलीट नहीं होगी और इसलिए भले ही आप अपने सी फाइव के कमिट का चेंज हटा दें, लेकिन अगर आप चाहें तो दोबारा से सी फाइव का जो चेंज है वो आप अपने पा सकते हैं, उसको आप अपनी वर्किंग डायरेक्टरी में ला सकते हैं। तो revert कभी भी कमिट के हिस्ट्री को नहीं हटाता। तो जैसे आपने क्या किया कि जो हमारा सी फाइव है कमिट उसको revert कर दो, तो सी फाइव के लिए जो चेंज था ये फाइल फाइव, वो फाइल हट जाएगी, लेकिन ये सी फाइव हमारा कमिट नहीं हटेगा। और वो क्या करेगा, इसका चेंज हटाने के बाद एक नया कमिट बना देगा। आप देखना, मैं यहाँ पे लिखता हूँ git revert, मैं करके दिखाता हूँ आपको समझ में आएगा। तो हमने लिखा git revert और शा वैल्यू दे दिया जिस भी कमिट के चेंज को आपको हटाना है। मैं इंटर कर देता हूँ और यहाँ पर देखिए कि वो यहाँ पर हमें ओपन किया और ये लिखा है, ये कमिट मैसेज दिया है, revert कर रहे हैं सी फाइव कमिट को।
हम लोग क्या कर रहे हैं, revert कर रहे हैं सी फाइव कमिट को। और फिर मैं सिंपली, अब आई होप कि आप इसके बारे में फेमिलियर होंगे। और यहाँ पर देखिए वो बता रहा है कि जो फाइल फाइव है वो डिलीट हो गई, चेंजेस टू बी कमिटेड, और कमिट मैसेज यहाँ पर आप देखिए, है ना। तो मैं सिंपली आई प्रेस कर दूंगा और ये कमिट मैसेज बिल्कुल परफेक्ट है, तो मैं इसको चेंज नहीं करूंगा। इसके बटन दबा करके कॉलन डब्ल्यू क्यू दबा करके मैं बाहर आ जाऊंगा, क्विट सेव कर दूंगा। तो देखिए क्या हुआ, जो सी फाइव का चेंज था फाइल फाइव वो हमारे यहाँ से हट चुकी है, और न केवल हट चुकी है, इसने एक नया कमिट बना दिया होगा। देखिए मैं गिट लॉग वन लाइन करता हूँ, अब आप एक ध्यान से देखिए, आप इन दोनों में चेंज देखिए। जब हमने यहाँ पर गिट लॉग वन लाइन किया था और यहाँ पर किया था, तो इसने क्या किया, देखिए इसने जो सी फाइव का चेंज था उसको हटा दिया और एक नया कमिट बना दिया है, है ना। सी फाइव जो पहले आपका कमिट था उस सी फाइव के हिस्ट्री को डिलीट नहीं किया, सी फाइव जो कमिट था अभी भी आपके यहाँ पर है, है ना। लेकिन आप अपनी वर्किंग डायरेक्टरी को देखिए, जो सी फाइव का चेंज था फाइल फाइव वो यहाँ से हट गई है। तो यहाँ पर क्या हुआ, जब अब हम लोग रीसेट यूज करते थे तो वो हमारे commits को हटा देता था, तो जो हमारी लोकल रिपोजिटरी हुआ करती थी वो हमारी रिमोट वाली रिपोजिटरी इससे कुछ commits पीछे हो जाया करती थी, अगर आपको याद है तो। लेकिन यहाँ पर क्या किया, उसने commits को हटाया नहीं, बल्कि जो चेंज आपने revert किया, revert करने के बाद इसने एक नया कमिट बना दिया। तो अभी आपकी जो लोकल रिपोजिटरी है वो एक कमिट से आगे हो गई है आपकी और रिमोट वाले रिपोजिटरी से। और अगर मैं यहाँ पर गिट स्टेटस कमांड चलाऊं तो बताएगा भी कि आपकी जो ब्रांच है वो एक कमिट से आगे हो गई है आपके ओरिजिन मास्टर वाली ब्रांच से, है ना। तो यहाँ पर आप देखिए इसने सी फाइव की हिस्ट्री को डिलीट नहीं किया, लेकिन जो सी फाइव का चेंज था उसको हटा दिया है। अब देखिए, लेकिन जो सी फाइव जो कमिट था ये आपके यहाँ पर रिमोट रिपोजिटरी में यहाँ पर है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ से हम उसको कैसे हटाएंगे, तो अगर आपको यहाँ से हटाना है तो जो आपका अभी लेटेस्ट चेंज है उसको आपको रिमोट पे पुश करना पड़ेगा। तो हमने लिखा git push minus u origin master. पिछले वीडियो में आपने देखा था जब हम लोग रीसेट यूज कर रहे थे तो हम लोगों को फोर्सफुली माइनस एफ ऑप्शन के साथ में पुश करना पड़ रहा था, तभी हमारा चेंज रिमोट में जा रहा था। लेकिन इस केस में क्योंकि कोई कमिट डिलीट नहीं हो रहा है, कमिट की हिस्ट्री हम लोग डिलीट नहीं कर रहे हैं, हमारी जो ये लोकल रिपोजिटरी है ये कमिट से पीछे नहीं है, बल्कि हमारे रिमोट वाले रिपोजिटरी से एक कमिट आगे है। तो हमें यहाँ पर अब माइनस एफ लगाने की ज़रूरत नहीं है, हम ऐसे भी लिखेंगे git push minus u origin master, तो ये हमारा सारा का सारा चेंज हमारे रिमोट पर पहुंच जाएगा।
समझ में बात आपको आई? और ये देखिए हमारा चेंज पुश हो गया है। अभी यहाँ पर सी फाइव सी फाइव कमिट के लिए फाइल फाइव है, मैं इसको रिफ्रेश कर देता हूँ। देखिए जो हमारा सी फाइल फाइव थी, सी फाइव कमिट्स था, वो यहाँ से हट गया। और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं लिखा है revert हो गया है सी फाइव, है ना। अब मान लीजिए आपको सडनली पता चलता है, आपने क्या किया, आपने अपने कमिट फाइव का जो चेंज था उसको हटा दिया, है ना। आपने अपने कमिट फाइव के चेंज को हटा दिया, सडनली आपको पता चलता है कि नहीं यार जो सी फाइव वाला कमिट था वो इंपॉर्टेंट है। वो क्या है, वो यार इंपॉर्टेंट है, वो मुझे चाहिए। तब आप क्या करोगे, देखिए आपने अभी अभी revert कमांड का यूज करके सी फाइव के चेंज को हटा दिया और अपने चेंज को हटाने के बाद आपने रिमोट पर भी पुश कर दिया। अब मान लीजिए आपको पता चलता है कि नहीं यार जो सी फाइव कमिट था, जो उसका चेंज था वो मुझे चाहिए, तो आप क्या करोगे, आपने जो ये वाला कमिट किया था, अब ध्यान से मेरी बात को सुनना, जो आपने ये वाला तो जो आपने ये वाला कमिट किया था इसने आपके सी फाइव के चेंज को हटाया था, तो अगर आप इस वाले कमिट को फिर से revert कर दो तो क्या आपका सी फाइव कमिट वापस आ जाएगा यहाँ पर? बिल्कुल आ जाएगा, क्योंकि देखिए इस वाले कमिट को आपने हटाया था तो इसके बदले में ये वाला कमिट आपने दिया था, और अगर आप इस कमिट को आप revert कर दो तो फिर से आपका जो सी फाइव कमिट होगा वो वापस आ जाएगा। देखिए मैं आपको करके दिखाता हूँ, मैं लिखता हूँ git revert और मुझे इस वाले कमिट को revert कर देना है, तो ये revert कर देगा। और जैसे ही revert करेगा, देखिए यहाँ पर फाइल फाइव आ चुकी है और उस revert के लिए भी ये एक कमिट जनरेट करेगा, है ना। तो मैं सिंपली आई इसके बटन दबा के कॉलन डब्ल्यू क्यू दबा देता हूँ, जो एक परफेक्ट था। और फिर से अगर मैं git log hyphen hyphen one line चलाऊँ, देखिए जो सी फाइव वाला आपने revert कमिट था इसके लिए आपने एक revert कर दिया है, तो देखिए आपका वो चेंज फिर से सी फाइव वाला वापस आ गया है, है ना। और फिर से अगर वापस आ गया, अगर आपको वो चेंज चाहिए आपके रिमोट पर, तो आप फिर से सिंपली आप git push minus g origin master कर सकते हो। तो इस तरह से आपने क्या देखा कि revert का यूज करके आप किसी भी कमिट को हटा सकते हो, उसका चेंज को हटा सकते हो और हटाने के बाद उसको अपने रिमोट पर पुश कर सकते हो। और अगर आपका कोई चेंज रिमोट पर चला गया है, वो आपको रिमोट पर नहीं चाहिए, तो आप अपने रिमोट से भी revert का यूज करके उसे हटा सकते हो। तो देखिए यहाँ पर आपका फाइल फाइव और उस कमिट मैसेज के साथ में आ गई है, है ना। तो आई होप कि आपने इतना सारा कुछ सीखा। तो यहाँ पर आपने क्या देखा कि हम लोग revert का यूज करके किसी भी कमिट को हटा सकते हैं, लेकिन उसका चेंज जो है, जो कमिट है वो डिलीट नहीं होता, उसकी हिस्ट्री डिलीट नहीं होती। इसलिए अगर हमें दोबारा से वो कमिट का चेंज चाहिए तो फिर से हम उसको प्राप्त कर सकते हैं, है ना। और भी कुछ मीडियम होते हैं किसी भी पर्टिकुलर कमिट को पाने के लिए। जैसे देखिए हमने यहाँ पर फाइव कमिट को अपने revert किया था तो हमारा कमिट फाइव का चेंज हट गया था, और फिर हमने इसी को revert कर दिया तो फिर से हमारे सी फाइव का चेंज आ गया, है ना। अच्छा, अब चलिए हम थोड़ा और सीखते हैं। अभी बताइए, मान लीजिए हमें ये तीन चार पाँच ये तीनों कमिट को हटाना है, ये हमें नहीं तो मान लीजिए हमें टू थ्री फोर इन तीनों कमिट को हटाना है, तो आप क्या करोगे?
तो आप क्या कर सकते हो, आप बारी बारी से एक एक कमिट को हटा सकते हो। कैसे? आप लिखोगे गिट रीसेट और आप इस फोर वाले कमिट का आ, क्या करिए, हैश दे दीजिए, है ना, इसको इंटर कर दीजिए तो ये वाला ये आपके फोर वाले कमिट को हटा देगा। फिर इसी तरह से गिट रीसेट थर्ड वाले कमिट का वो दे दीजिए हैश वैल्यू, तो ये थर्ड वाले कमिट को हटा देगा। फिर इसी तरह से सेकंड वाले कमिट को हट रख दीजिए आप। तो इस तरह से एक एक कमिट को आप हटा सकते हो। लेकिन अगर आपके पास कई सारे commits को हटाना हो तो आप एक एक कमिट कब तक हटाते रहोगे, तो उसके लिए हम लोग रेंज यूज कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए अगर हमें दो से लेकर के थ्री फोर हमें इन तीनों कमिट को हटाना है तो हम लोग यहाँ पर रेंज बना सकते हैं। और रेंज बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, स्टार्टिंग रेंज, स्टार्टिंग रेंज मतलब टू से, ध्यान रखना जो आपने पहले कमिट किया था उसको पहले लिखना है। पहले आपने कमिट टू किया था, उसके बाद थ्री, फिर फोर किया था, तो दो से चार तक आपको जाना है। तो पहले आपको अपने दूसरे वाले कमिट का हैश देना है, उसके बाद आपको ये कैप वाला सिंबल लगाना है जो बटन कौन से वाले बटन के ऊपर है, सिक्स वाले बटन पर है, है ना, और फिर दो डॉट लगाना है। तो जब आपने लगाया कैप दो डॉट, इसका मतलब आप रेंज बना रहे हो और कहाँ तक हटाना है, चार वाले तक हटाना है। तो आप इसको दे दो, तो मतलब इस यहाँ से स्टार्ट करके इस हैश वैल्यू से स्टार्ट करके ये इस हैश तक सारे commits को revert कर देगा। इन चारों तीनों कमिट को ये revert कर देगा। इन कमिट के लिए जो फाइल थी वो file two, file three, file four है, तो ये फाइल यहाँ से हट जाएंगी। लेकिन जब मैं इंटर करूंगा, जैसे अभी आपने देखा था कि revert जब हम करते हैं तो एक नया कमिट बनाता है, है ना, वो एक नया कमिट बनाता है। तो जब वो कमिट टू को revert करेगा तो इसके लिए एक कमिट बनाएगा, जब वो कमिट थ्री को revert करेगा तो उसके लिए एक कमिट बनाएगा, जब वो कमिट फोर को revert करेगा तो उसके लिए कमिट बनाएगा। तो चलिए हम करके दिखाते हैं। मैं यहाँ पर इंटर कर देता हूँ। ओके, यहाँ पर क्या दिखा रहा है, हमें यहाँ पर revert लिखना चाहिए, रीसेट नहीं लिखना चाहिए। ओके, हमने मिस्टेक कर दिया था, तो मैं लिखता हूँ revert. हमने लिखा git revert और ये चीज़ें दे दी। ओके, हमने यहाँ पर रीसेट लिख दिया था। ओके, पिछली वीडियो का जो हमने किया था वो बार बार मैं टाइप कर दे रहा हूँ, तो हमें revert लिखना है। और हमने जब यहाँ पर रीसेट लिखा था तो क्या एरर दे रहा था, एम्बिगुअस आर्गूमेंट्स कह रहा था कि यहाँ पर दो दो आर्गूमेंट्स एम्बिगुअस है, अननोन रिवीजन कह रहा है कुछ। ओके, तो रीसेट के साथ में ऐसा आप नहीं यूज़ कर सकते, तो revert आपको लिखना है। तो मैं इंटर करता हूँ और जैसे ही हमने इंटर किया तो वो क्या कह रहा है, फाइल फोर डिलीटेड, यहाँ पर आप देखिए, और revert मतलब फोर वाले के लिए वो कमिट बना रहा है। तो उसको मैं कुछ चेंज नहीं करूंगा, मैं आई बटन दबाऊंगा और स्केप दबा करके कॉलन डब्ल्यू क्यू दबा के इंटर कर देता हूं। और फिर से अब वो फाइल थ्री को डिलीट कर रहा है और फाइल थ्री के लिए कमिट मैसेज जनरेट कर रहा है। तो मैं फिर से I escape button colon W Q कर दूंगा और फिर से वो फाइल टू को डिलीट करके revert टू करेगा, कमिट टू को हटा रहा है। तो फिर से मैं escape button colon W Q करके इंटर कर देता हूँ। देखिए जो फाइल टू थ्री फोर थी वो यहाँ से हट गई है। और मैं यहाँ पर अब मैं गिट लॉग वन लाइन करूँ तो यहाँ पर देखिए दो तीन चार कमिट हमने बनाया, तो उसके लिए उसने सबसे पहले कमिट फोर को revert किया, फिर कमिट थ्री को और कमिट टू को revert कर दिया। इस तरह से उसने तीनों कमिट को बारी बारी से revert करके हर एक के लिए उसने एक नया कमिट बना दिया है। समझ बात आई? लेकिन यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर कमिट तो हटे, हमने रेंज का, अच्छा कमिट तो हट गया, उसका जो चिन्ह था हट गया। हमने रेंज क्यों यूज़ किया था? हमने रेंज यूज़ किया था ताकि हम टाइम को बचा सकें, एक ही बार में सारे commits को यहाँ से यहाँ तक हटा सकें। लेकिन अगर हर कमिट के लिए मैनुअली हमें कमिट मैसेज इंटर करना ही पड़े तो फिर मतलब क्या है, है कि नहीं? देखिए हमने यहाँ पर तीन बार revert हुआ और तीनों बार revert करने के लिए हमें कमिट मैसेज इंटर करना पड़ा। हमने चेंज नहीं किया, ये बाय डिफॉल्ट गिट के द्वारा प्रोवाइड किया गया तो उसको हमने चेंज नहीं किया, लेकिन हमें तीन बार तो कमिट अपना देना पड़ा ना। अगर मान लीजिए हम 50 commits को revert करते तो क्या मैं 50 बार वही काम करता, आई बटन दबा करके स्केप करके कॉलन डब्ल्यू क्यू टाइप करता? नहीं ना। तो मैं क्या कर सकता हूं कि जब मैं रेंज, कई सारे रेंज के कमिट को हटा रहा हूं, तो हर एक कमिट को revert के लिए जो हमारा कमिट है उसको देने की बजाय हम इन सारे चीज़ों को revert करके सिर्फ और सिर्फ एक कमिट दे सकते हैं इन सारों के लिए। समझ बात आया मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ? मैं, मैं ना एक काम करता हूँ, मैं एक काम करता हूँ, अभी आप गिट स्टेटस लिखिए तो हमारा जो ये मास्टर ब्रांच है ये कितने कमिट से आगे हो जाएगी, ती-, लो, जो हमारी लोकल रिपोर्ट तीन कमिट से, क्योंकि हमने तीन कमिट को revert किया है। ओके, अभी मैं वन लाइन करता हूँ और मैं क्या बताना चाह रहा हूँ, मैं ना एक बार रीसेट कमांड का यूज करता हूँ। ध्यान रखना रीसेट कमांड क्या करेगा, रीसेट कमांड पूरे पूरे कमिट हिस्ट्री को ही डिलीट करता है। हमने लिखा git reset hyphen hyphen hard command का यूज किया है। और मैं एक काम कर लेता हूँ, मैं डायरेक्ट अपने यहाँ पर आ जाता हूँ सिक्स पर। तो जब सिक्स वाले कमिट पर आएंगे तो हमें ये सारा चीज़ मिलेगा, यानी कि हमारी वन से लेकर फाइल सिक्स तक रहेगी, बाकी ये जो सारे commits हैं इसके ऊपर ये सब के सब हट जाएंगे। तो मैं इंटर कर देता हूँ सिंपली और मैं फिर से ये कर देता हूँ वन लाइन। देखिए हमारा सारा कमिट हट चुका है। अब हमारी ये पूरी ट्री परफेक्ट है और मैं क्या करता हूँ, मैं इसको पुश करने की कोशिश करता हूँ। तो बताइए क्या हमारा चेंज जो वहां पर है वो ये हमारा चेंज पहुंच पाएगा? नहीं, क्योंकि हमने रीसेट कमांड का यूज किया था और रीसेट का यूज करने के बाद जब भी हम पुल पुश करेंगे तो हमें फोर्सफुली पुश करना पड़ेगा माइनस एफ ऑप्शन के साथ में। ये हमने पिछले वीडियो में ही देखा था, है ना। तो अब हम लोग क्या करने वाले हैं, अभी के लिए मैं थोड़ा सा टाइम देता हूं इसको। हाँ, हमारा सब कुछ चेंज वहां पर पहुंच चुका है, सब कुछ ओके। और ये देखिए हमारे पास अभी इतने commits हैं, ये देखिए हमारे फिर से सारे पुराने वाले commits आ गए हैं वन से सिक्स तक। अब हमने बताया था कि मान लीजिए हमें इन तीनों commits को हटाना है, तो हमने क्या बताया था आपको, git revert कर लीजिए और स्टार्टिंग वाले से स्टार्ट करिए आप, कैप दो बार डाट लगाइए और दो बार डाट लगाने के बाद आप इस फोर वाले कमिट को दीजिए। तो ये क्या करेगा कि यहाँ से यहाँ तक सारे commits को हटाएगा, लेकिन हर एक कमिट के लिए वो एक नया कमिट बनाएगा। जब भी वो कमिट को डिस्कार्ड करेगा एक नया कमिट बना दे रहा है। मैं क्या चाहता हूं कि मैं इन तीनों कमिट को हटा करके इन तीनों के लिए सिर्फ और सिर्फ एक कमिट दूं। तो मैं क्या कर सकता हूं, यहां पर इसको revert करने के साथ साथ मैं यहां पर हाइफन हाइफन नो कमिट लिख सकता हूं। तो ये क्या करेगा कि ये revert इस रेंज में सारे कमिट को revert कर देगा, लेकिन कोई कमिट मैसेज नहीं बनाएगा। क्या करेगा, कोई कमिट मैसेज नहीं बनाएगा। पहले आपने देखा था जब भी हम revert करते थे तो वो एक दूसरी विंडोज़ पे हमें ले जाता था, जहां पर मुझे आई दबाना पड़ता था, बटन आई, फिर स्केप कॉलन डब्ल्यू क्यू करके, है ना। तो हमने लिखा हाइफन हाइफन नो कमिट, तो ये कमिट नहीं बनाएगा लेकिन चेंज को revert कर देगा। मैं इंटर करता हूं, आप देखना, देखिए वो फाइल सारी हट गई हैं, दो तीन चार, तो यहाँ पर हमारी फाइल्स हट गई और यहाँ पर लिखा है रिमूविंग फाइल टू थ्री फोर। लेकिन अब मैं गिट स्टेटस कमांड चलाता हूँ, देखिए क्योंकि ये तीनों फाइल क्या हो गई, रिमूव हो गई हैं, लेकिन हमने कोई कमिट भी नहीं किया है। तो जब मैं गिट स्टेटस कमांड चलाऊंगा तो वो बताएगा कि ये फाइल डिलीट हो चुकी है और कोई कमिट नहीं है, तो इसलिए अब हमें एक नया कमिट देना पड़ेगा। देखिए वो जो ये ग्रीन कलर से दिखा रहा है, तो जो फाइल डिलीट हुई है हमारे चेंज को उसने स्टेज कर दिया, स्टेजिंग एरिया में है सब कुछ, तो हमें अपने से कमिट मैसेज बनाना पड़ेगा। तो हमने लिखा git commit hyphen m revert C two C three C four, हमने एक कमिट मैसेज इस तरह से दे दिया। और मैं यहाँ पर git log hyphen hyphen one line करता हूँ, आप देखिए कि इन तीनों commits के हटाने के बाद हमने एक कमिट दे दिया है। और इस तरह से आप कई सारे मल्टीपल कमिट को एक बार में हटा सकते हैं और उन सारे commits को revert करने के बाद उन सारों के लिए एक कमिट आप दे सकते हैं। और फिर से देखिए, अगर मुझे पुश करना है तो मैं लिखूंगा git push minus u origin master, है ना। और ये हमारा जो भी चेंज है फाइल वन फाइल फाइव फाइव सिक्स, ये सब कुछ हमारा कहाँ चला जाएगा, हमारे रिमोट पर चला जाएगा, है ना। ये देखिए, तो आपको ये समझ में आया git revert किस तरह से यूज होता है। अच्छा, मैं एक काम करता हूँ, चलिए मैं, अ, मैं फाइल सिक्स का जो कंटेंट है मैं उसको कुछ चेंज करता हूँ। मैंने सेव कर दिया। अब आप बताइए, मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछने वाला हूँ, ओके। और जब मैं गिट स्टेटस कमांड चलाऊंगा तो बताएगा, बताएगा कि आपने मॉडिफाई कर दिया, और मैं इस फाइल को स्टेज करके कमिट करूंगा। तो मैं दोनों काम साथ में कर रहा हूं, आप ध्यान देना है ना। इस स्टेजिंग एरिया को किस तरह से हम लोग स्किप करते हैं और कब स्किप कर सकते हैं, ये मैं पहले ही आपको बता चुका हूं, है ना। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है स्किपिंग द स्टेजिंग एरिया, तो आप इसको देखिए। तो मैंने दोनों काम साथ में कर दिया।
ओके, और मैं यहाँ पर चलाऊंगा तो देखिए अब हमारा जो सी सेवन कमिट हमने दिया वो यहाँ पर आ गया है। मैं लिखूंगा git push minus u origin master. ये जो हमारा चेंज था फाइल सिक्स में जो कंटेंट हमने डाला है अभी अभी, वो हमारा कंटेंट कहाँ पहुँच जाएगा, हमारे रिमोट पर पहुँच जाएगा, है ना। और मैं इसको अपना रिफ्रेश कर देता हूँ और रिफ्रेश करने के बाद देखिए जो सी सेवन कमिट हमने बनाया वो फाइल सिक्स के लिए है, है ना। और ये देखिए हमारा कंटेंट यहाँ पर आ चुका है। अब आप बताइए मुझे, मुझे ये सी सेवन में जो कमिट है, जो सी सेवन कमिट है उसका जो चेंज यहाँ पर आ गया है, मुझे वो चेंज नहीं चाहिए, मुझे वो चेंज नहीं चाहिए, तो मैं क्या करूँगा अब बताइए सोच के। हाँ, जो ये सी सेवन वाला कमिट चेंज हमने किया फाइल सिक्स में, वो चेंज मुझे अपने रिमोट पर नहीं चाहिए, तो फिर से मैं क्या करूँगा, revert कमांड का यूज़ करूँगा और सी सेवन के चेंज को revert करना है। तो हमने लिखा git revert इतना और escape button colon W Q, है ना। देखिए, और फिर से मैं ये करूँगा तो वो revert कर दिया उसने हमारे चेंज को, और उसने जब हमारे चेंज को revert किया तो आप फाइल सिक्स को ओपन करके देखिए यहाँ पर कोई कंटेंट नहीं है। अब क्योंकि वो आपको अपने रिमोट पर भी नहीं चाहिए था तो आप अपने चेंज को पुश कर दो। समझ में बात आई मैं क्या कह रहा हूँ? तो आप commits को अपने लोकल रिपोजिटरी से हटा करके रिमोट पर कर सकते हैं, और कोई चेंज अगर आपका, ये देखिए revert हो गया और फाइल सिक्स को आप ओपन करिए, यहाँ पर कुछ भी नहीं है, है ना। तो इस तरह से आप अपने क्या कर सकते हैं, revert कमांड का यूज करके आप अपने चेंज को, जो अननेसेसरी चेंज आपने यहाँ पर रिमोट पे पुश कर दिया है उसको आप हटा सकते हो। ओके, और किसी भी कमिट का चेंज अगर आपको नहीं चाहिए तो उसको भी आप revert कर सकते हो। तो revert यूज़ करना सेफ होता है। तो revert जब आप यूज करते हो तो वो कमिट को, हिस्ट्री को डिलीट नहीं करता, इसलिए दोबारा से आप अपने उसको पा सकते हो, है ना। जैसे मान लीजिए यहाँ पर हमने क्या किया था, हमने यहाँ पर, अ, सेवन को क्या किया था, revert कर दिया था। मान लीजिए कि अब मुझे ये सेवन वाला जो चेंज था, हमने फाइल सिक्स में डेटा को ऐड किया था, ये चेंज मुझे चाहिए, तो ये चेंज आपको कैसे मिलेगा, ये चेंज आपको कैसे मिलेगा? आप या तो सी से जो revert सी सेवन था इसको आप फिर से revert कर दीजिए, है ना। या तो अगर मैं देखूं यहाँ पर तो मैं लिखता हूँ गिट चेरी पिक, हमने क्या लिखा, गिट चेरी पिक, और जो सी सेवन का चेंज है उसका हमने यहाँ पर दे दिया क्या, हैश वैल्यू दे दिया, और मैं गिट लॉग वन लाइन कर देता हूँ। तो फिर से जो सी सेवन यहाँ पर था उसको हमने पिक कर लिया, है ना। और ये देखिए जो सी फाइल सिक्स थी उसका कंटेंट यहाँ पर आ चुका है। तो हमारे पास देखिए दो ऑप्शन है, या तो मैं इसको revert कर देता फिर से तो हमारा जो कमिट सेवन था उसका चेंज आ जाता, या हमने इसको चेरी पिक कर लिया।
तो अच्छा, अभी तो अभी अब मैं इसको चेरी पिक कमांड क्या होता है, हम कैसे यूज करते हैं इसको, इसको मैं आप, आपको अपने अगले वीडियो में बताऊंगा। तो फिलहाल आई होप कि आपको किस तरह से काम करना है revert का यूज़ करके, ये सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। तो बेसिकली revert का यूज हम लोग क्यों करते हैं, अगर कोई आपका अननेसेसरी चेंज यहाँ पर पहुँच गया है रिमोट पर तो आप उसको हटा सकते हो। आप उस कमिट को revert कर लो अपनी लोकल रिपोजिटरी पर और revert करने के बाद अपने चेंज को यहाँ पर पुश कर दो, तो वो चेंज आपका हट जाएगा, है ना। या कोई कमिट आपने हटा दिया है और कमिट हटाने के बाद आपको पता चलता है कि नहीं वो कमिट हमें यहाँ पर चाहिए अपने रिमोट पे, तो फिर से आप उस कमिट को क्या कर सकते हो, इंक्लूड कर सकते हो, और इंक्लूड करने के बाद फिर से उसे क्या कर सकते हो, पुश कर सकते हो, है ना। तो जब आप यहाँ पर आते हो तो यहाँ पर देखिए एक कमिट का यहाँ पर ये दिख रहा है, 9 commits लिखा है। आप इसको ओपन करो, जितने भी commits आपने मारे हैं यहाँ पर देखिए हर एक कमिट के लिए सामने देखिए ये शाह वैल्यू लिखी गई है, यहाँ पर आप देखिए ध्यान से। तो जिस भी कमिट को आपको revert करना है आप यहाँ से शाह वैल्यू कॉपी भी कर सकते हो, है ना। ये क्या बना है, आप यहाँ से शाह वैल्यू को देखिए कॉपी कर लीजिए, सब कुछ है यहाँ पर, ओके। तो आई होप कि आपको ये सारी चीज़ें समझ में आई होंगी किस तरह से यूज़ करना है। अपने अगले वीडियो में हम बात करेंगे थोड़ा बहुत ये चेरी पिक कमांड क्यों यूज होता है, हम कब यूज करते हैं, ओके। सो थैंक यू.